Kozhikode हवाई अड्डे पर टेबल टॉप रनवे की देखरेख के लिए अधिकारियों ने वर्षों तक अभ्यास किया था, लेकिन स्थानीय निवासी फजल पुटियाकत असली चीज रक्त और मृत्यु के लिए तैयार नहीं थे। Air india express का विमान 10 मीटर नीचे रनवे पर दुर्घटनाग्रस्त होने के बाद 32 वर्षीय व्यापारी और उसके पड़ोसी पहले घटनास्थल पर पहुंचे। शुक्रवार देर रात एक भयंकर तूफान के दौरान air india का विमान दो हिस्सों में टूट गया, जिससे 18 लोग मारे गए और 120 से ज्यादा घायल हो गए। श्री पुटियाकात और अन्य लोग धमाके जैसी दहाड़ सुनकर बाहर निकल आए और उन्होंने बताया कि हम जो कुछ भी सुन सकते थे, चारों ओर सिर्फ और सिर्फ एक ही चीज थी, वो थी चीख। हर जगह लोग खून से लथपथ थे, कुछ में फ्रैक्चर था तो कुछ बेहोश थे। ये उन्होंने एफएफपी को बताया। प्रभाव इतना क्रूर था कि बोइंग 737 की नाक जेट के पिछले हिस्से से लगभग 20 मीटर दूर थी। दो पायलट मारे गए थे, लेकिन बचाव कर्मियों ने यह कहा कि अगर जेट ने आग पकड़ ली होती तो मौत की संख्या बहुत ज्यादा अधिक हो जाती। Kozhikode हवाई अड्डे को एक संभावित खतरा माना जाता है क्योंकि इसमें एक टेबल टॉप रनवे है जिसके दोनों छोर पर एक खड़ी बैंक है। विशेष उड़ान खाड़ी देशों में कोरोना वायरस महामारी से फंसे 190 लोगों को ला रही थी। कई Kerala में रहते हैं जहां वायरस के मामलों की संख्या बढ़ रही है। जैसे ही इस एक्सीडेंट के बारे में लोगों को पता चला, कोरोना वायरस के इतने ज्यादा केसेस होने के बावजूद भी हजारों की संख्या में लोग पहुंच गए ब्लड बैंक पे अपना ब्लड डोनेट करवाने कि जिन जिन लोगों को जरूरत है उनको ब्लड देने के लिए। इस खबर में इतना ही। लेटेस्ट अपडेट जानने के लिए हमारे चैनल Janta Show को कर दीजिए सब्सक्राइब, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी, और ज़्यादा से ज़्यादा हमारी वीडियो को शेयर करें। धन्यवाद।